हेलो दोस्तों, आप सभी जैसे कि जानते हैं कि मथुरा दो चीज़ों के लिए फेमस है। एक है भगवान श्री कृष्ण का जन्म स्थान और दूसरा है मथुरा के पेड़े। पेड़े जो कि मथुरा में बहुत ही स्पेशल तरीके से बनाए जाते हैं और उनका स्वाद जो मथुरा में हलवाइयों के हाथ में आता है वो शायद कहीं भी नहीं आता। आज हम उसी रेसिपी को आपके साथ शेयर करेंगे। मैं आपको एक बात और बताती हूँ कि मैं भी मथुरा से ही बिलोंग करती हूँ। मेरा जन्म स्थान मथुरा है और मैंने बचपन से वो पेड़े खाए हैं। बिल्कुल वही टेस्ट, कैसे बनाते हैं वहाँ पर हलवाई, उसी रेसिपी को मैं आपके साथ शेयर करूँगी और बिल्कुल वैसा ही टेस्ट आपको आएगा और आप अपने घर में जहाँ कहीं भी हैं उस पेड़े का स्वाद ले सकेंगे और अपने ठाकुर जी का भोग लगा सकते हैं। आइए इसे बनाना शुरू करते हैं।
पेड़े के लिए हमें चाहिए गाय का दूध। दूध गाय का होगा तो पेड़े बहुत अच्छे बनेंगे। 1.5 लीटर दूध लिया है मैंने, जिसमें 1 लीटर मैं डाल चुकी हूँ। बर्तन छोटा है, थोड़ा दूध गाढ़ा हो जाएगा, फिर इसमें आधा लीटर दूध और डाल दूँगी। दूध को गाढ़ा कर रहे हैं, गैस मीडियम ही है। दूध गाढ़ा थोड़ा सा हो गया है, बचा हुआ दूध भी डाल दिया है इसमें हमने। अब इस पूरे दूध को हम गाढ़ा करेंगे। दूध हम भैंस का भी ले सकते हैं, लेकिन भैंस के दूध से वो कलर नहीं आता जो गाय के दूध से आता है। 1.5 लीटर दूध में हमारा 250 ग्राम mawa बनेगा। ध्यान रखेंगे, लगातार चलाते रहेंगे, बिल्कुल लगना नहीं चाहिए। यदि थोड़ा भी जल गया तो टेस्ट बिगड़ जाएगा। देखिए कलर कितना अच्छा अपने आप नेचुरली आना शुरू हो चुका है। इसे हम और भूनेंगे। इसके लिए हमने 1 चम्मच घी डाला है। इसमें हमारा 3 चम्मच घी डलेगा, जो हम एक साथ नहीं डालेंगे, एक एक करके डालेंगे। भूनना बहुत अच्छे तरीके से है, लगातार चलाते रहना है। अब इसमें हम 1 चम्मच घी और डाल रहे हैं, फिर भूनेंगे इसे हम। पेड़ा सिर्फ मावे के ऊपर डिपेंड करता है, यदि mawa आपका अच्छा बना हुआ है तो पेड़ा भी आपका अच्छा बनेगा। इसमें 1 चम्मच और घी डाल दिया है। टोटल 3 चम्मच घी डल चुके हैं हमारे। और हमारा mawa भुन रहा है, कलर भी बहुत अच्छा आ गया है। अब कढ़ाई को छोड़ रहा है mawa हमारा, तो इसका मतलब हमारा बहुत अच्छा भुन चुका है।
भुन गया है mawa हमारा। अब इसमें हम डालेंगे 4 इलायची का पाउडर है, इसमें मिक्स करेंगे अच्छी तरह से ताकि फ्लेवर बहुत अच्छा आ जाए इसके अंदर। लीजिए तैयार हो चुका है। इसको हम प्लेट में डाल देंगे ठंडा होने के लिए। बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, 10 मिनट के लिए छोड़ दिया इसको। इसके लिए हमें बूरा चाहिए ऊपर से लगाने के लिए और साथ में 3/4 कप तगार चाहिए, जो कि बहुत आसानी से मार्केट में मिल जाती है और आप इसे घर पे भी बना सकते हो, या मोटी बूरा कह के भी मिल जाता है, इसको रवा भी बोलते हैं। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे इसको। दूसरे बाउल में इसे चेंज कर लेते हैं ताकि मिक्स ढंग से हो सके। mawa में बूरा मिक्स अच्छी तरह से हो जानी चाहिए। मोटी बूरा या तगार हम इसलिए यूज़ करते हैं ताकि ये भुरभुरे बने हमारे मथुरा के पेड़े ऐसे नहीं होते कि मुंह में जाएं और चिपक जाएं। एक एक दाना खिलता है मुंह में जाने के बाद। इसको बूरा से स्प्रेड करके पेड़े पे लगा दिया है। आप शेप अपनी इच्छा के हिसाब से ले सकते हैं, बड़ा छोटा जो आपको पसंद हो। इन पेड़ों को हम 15 दिन तक के लिए स्टोर भी कर सकते हैं। जैसे अभी दिवाली आ रही है, इन्हें बना के रख दीजिए। मेहमान जब भी घर पर आएँ उनके सामने सर्व कीजिए। आप इन्हें ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये खाने में बहुत टेस्टी हैं। और मथुरा के पेड़ों का स्वाद जब भी आप बनाएंगे अपने आप आ जाएगा। आपको मेरे मथुरा के पेड़े की रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और आपको अच्छी लगी हो तो शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.